जय Hind friends, welcome to my channel Anek movies Hindi. यह स्टोरी है Evil Dead और स्टोरी में हमें दिखाया गया है कैसे एक शैतान कुछ लोगों के ऊपर कब्जा कर लेता है। उसके बाद उन लोगों का क्या होता है, क्या वो लोग उस शैतान से जीत पाते हैं या नहीं जीत पाते हैं, यह स्टोरी में हमें दिखाया गया है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि मैं आप लोगों के लिए कुछ ऐसी वीडियोस लाता रहता हूं जिसमें horror शॉट और स्लेशर शॉट बहुत ही ज़्यादा मात्रा में होते हैं। आपको ये शॉट देख के काफ़ी ज़्यादा मजा आने वाला है, इसलिए वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए और वीडियो को शुरू करते हैं। इस कहानी के शुरुआत में हमें दिखाते हैं एक ऐसी अनजान लड़की को जो जंगल में जा रही होती है, लेकिन तभी कुछ लोग आकर उसे ज़बरदस्ती पकड़ लेते हैं। उसके बाद उसे एक पेड़ से बांध देते हैं और फिर उससे कुछ पूछताछ करने लगते हैं, जहां पर हमें पता चलता है कि टीना के अंदर एक बहुत ही बुरी आत्मा घुस चुकी है और वह उसके काबू में है, इसलिए उसे निकालने के लिए उसके डैड टीना को कुछ तांत्रिकों के पास लेकर गए होते हैं और तांत्रिकों के द्वारा उस पर कुछ पूजा पाठ की जाती है, जिसकी वजह से टीना काफ़ी बेहतर महसूस करने लगे। लेकिन तभी हमें पता चलता है कि उसके अंदर से आत्मा निकालना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, इसलिए तांत्रिक सलाह देती है कि तुम टीना को जला दो। तभी उसके डैड ऐसा करते हैं और उस टीना को जला देते हैं। उसके बाद कुछ साल बाद हम देखते हैं उसी घर में चार लोग रहने के लिए गए हुए हैं, जिनका नाम डेविड, एरिक, मिया और एरिक होता है। वह सभी एक दोस्त होते हैं और मिया कुछ नशा करती थी, इस वजह से मिया की नशा की आदत छुड़ाने के लिए डेविड ऐसा करता है कि वह उसे जंगल में ले जाता है और सोचता है जब वहाँ पर नशा होगा ही नहीं तो मिया नशा कहाँ से करेगी। साथ में डेविड एक डॉक्टर को और उसके साथ एक नर्स भी होती है। फिर हम देखते हैं डेविड को जो अपने बहन से काफ़ी साल बाद मिल रहा है और वह उससे मिलकर बहुत ज़्यादा खुश होता है और मिया भी उससे मिलकर बहुत ज़्यादा खुश होती है। फिर हम देखते हैं मिया ने अपनी ड्रग्स सारी कुएं में डाल दी है और वह शपथ लेती है कि इसके बाद से वह कोई भी नशा नहीं करेगी, जिसकी वजह से सभी खुश हो जाते हैं और उसका भाई काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है। फिर वो सब उस घर का ताला तोड़कर अंदर जाते हैं, जिस घर में पहले हमने कई साल पहले देखा था कि उसी घर में एक लड़की को जलाया गया था जिसके अंदर शैतान था और उस घर में काफ़ी मज़े से रहने लगते हैं। लेकिन हमें पता चलता है कि मिया को कुछ अजीब सी स्मेल आ रही है। वह उन सबको बताती है कि इस घर में कुछ बहुत ही बुरा सड़ रहा है जिसकी स्मेल मुझे बहुत ज़्यादा सता रही है। यह सुनकर सभी को ऐसा लगता है और सभी उसकी तलाश करने लगते हैं। तभी हमें पता चलता है कि डेविड का डॉग अचानक से नीचे बेसमेंट की ओर इशारा कर रहा है। तभी डेविड वहां पर देखता है तो बेसमेंट में एक बिल्लियों का मरा हुआ झुंड टंगा होता है जिसकी बदबू उन लोगों को आ रही थी। इस वजह से वो लोग उस बिल्लियों को उतार कर जला देते हैं और वहां पर एक किताब रखी होती है जिस किताब की मदद से कई साल पहले उस चुड़ैल को मारा गया था। वह किताब भी वो लोगों पर ले आते हैं। फिर हम देखते हैं मिया की हालत बहुत ही ज़्यादा खराब हो रही है क्योंकि उसने ड्रग्स को छोड़ दिया है, पर ड्रग्स ने उसको अभी भी नहीं छोड़ा है। इस वजह से वह दिन पर दिन बहुत ज़्यादा कमज़ोर होती जाती है। इधर हम देखते हैं एरिक को जो उस किताब को उसने खोल दिया और उस किताब में कुछ लेटर्स लिखे होते हैं जिसे वह समझने की कोशिश कर रहा होता है। जैसे ही वह इस लेटर्स को पढ़ता है तो इधर जो बाहर मिया गार्डन में टहल रही होती है उसके अंदर कुछ आत्मा आगे घुस जाती है। इस वजह से मिया की तबीयत अचानक से बिगड़ने लगती है।
और मिया अपने दोस्तों से कहती है कि मैं ये जगह छोड़कर जा रही हूँ, कोई मेरे साथ चलेगा, पर कोई ऐसा नहीं करता और सभी मिया को रोकने की कोशिश करते हैं, बट मिया नहीं मानती और गाड़ी लेकर अकेले ही चली जाती है। लेकिन तभी उसके सामने रास्ते में एक भूत आ जाता है, जिसकी वजह से उसकी गाड़ी अलग दिशा में मुड़ जाती है और वह जाकर एक तालाब में गिर जाती है। फिर तालाब से जब वह निकलती है तो उसके चारों ओर पेड़ों की जड़ें फैल जाती हैं और उसे पकड़ लेती हैं। जब वो जड़ें उसे जकड़ लेती हैं तो उसके सामने एक चुड़ैल आती है और उसके मुँह से कुछ अजीब सी लटें निकलती हैं और वह जाकर मिया के अंदर घुस जाती है और मिया बेहोश हो जाती है। और फिर उसका भाई डेविड उसे उठाकर वापस अपने घर ले आता है। फिर हम देखते हैं सभी बैठकर एक साथ प्लान बना रहे होते हैं, लेकिन इससे पहले मिया डेविड को बुलाती है और डेविड से कहती है, भाई यहाँ पर कुछ भी सही नहीं है, मैं जल्द से जल्द यहाँ से जाना चाहती हूँ। पर डेविड सोचता है कि यह सब ड्रग्स की वजह से हो रहा है, इस वजह से मिया पागलों जैसा बर्ताव कर रही है और डेविड उसकी बात पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता। और फिर हम देखते हैं डेविड को, जिसके डॉग को किसी ने मार दिया है और इस वजह से डेविड बहुत ज़्यादा गुस्से में होता है और वह डॉग के पास में एक कुल्हाड़ी पड़ी हुई देखता है, जिससे कि उससे शक हो जाता है कि यह सब मिया ने किया है। इस वजह से वह मिया के पास जाता है और मिया को देखता है तो मिया एक बहुत ही ज़्यादा खौलते हुए पानी से नहा रही होती है, जिसकी वजह से मिया की त्वचा पूरी जगह से जल जाती है। और अब डेविड देखकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है, इसलिए वह फैसला करता है कि वह मिया को वापस हॉस्पिटल ले जाएगा। और जैसे ही वह हॉस्पिटल के लिए निकलता है तो रास्ते में देखता है कि जिस पुल से वो लोग यहाँ पर आए थे वह पुल अब पानी की वजह से बह गया है और पूरे जगह पानी भरा हुआ है और नदी काफ़ी ज़्यादा भरी होती है। इस वजह से डेविड वापस लौट आता है। और उसकी गर्लफ्रेंड और ओलिविया डॉक्टर कहती है कि अब तुम्हारी बहन बहुत ही अजीब बर्ताव कर रही है। तभी हम देखते हैं डेविड को जो मिया के ऊपर गुस्सा कर रहा होता है, लेकिन तभी मिया अपने हाथ में एक गन लेकर आती है और उसे शूट कर देती है। उसके बाद वह जोर से चिल्लाती है, जिसकी वजह से पूरा का पूरा घर हिलने लगता है और सभी लोग यहाँ देखकर बहुत ज़्यादा डर जाते हैं। उसके बाद वह ओलिविया के पास आती है और उसके मुंह पर एक बहुत ही ज़्यादा खून की उल्टियाँ करती है, जिसकी वजह से ओलिविया भी बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और वह सोचती है कि ऐसा मिया क्यों कर रही है। लेकिन जब ओलिविया अपना मुंह धोने के लिए बाथरूम में जाती है तो वहां पर एक शैतान को देखती है जो ओलिविया पर भारी पड़ जाता है और वह उसके अंदर घुस के उसी के हाथ से उसका पूरा का पूरा मुंह फाड़ देता है। उसे बचाने के लिए उसका दोस्त एरिक उसके पास जाता है, पर वह ओलिविया एरिक पर हमला कर देता है, जिसकी वजह से एरिक डर जाता है और वह ओलिविया का सर एक पत्थर से कूच कर फोड़ देता है, जिसकी वजह से डॉक्टर ओलिविया की डेथ हो जाती है। फिर हम देखते हैं डेविड को जो अपने दोस्त को संभाल रहा है और वह एरिक से कहता है, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं। पर एरिक जानता था कि यह सब मेरी ही गलती है और मैंने ही ओलिविया को मारा है। तभी हम देखते हैं मिया को जिसके ऊपर शैतान पूरी तरीके से काबू कर चुका है और वह हम देखते हैं कि उसने नेटली के ऊपर अटैक कर दिया है और मिया ने नेटली के हाथ में काट लिया है, जिसकी वजह से नेटली भी बहुत जोर जोर से रो रही होती है और नेटली डेविड की गर्लफ्रेंड होती है। फिर हमें दिखाते हैं नेटली को जब वह बाथरूम में अपने हाथ को धुलने के लिए जाती है तभी उसका हाथ अपने आप अचानक से हिलने लगता है, जिसे देखकर नेटली बहुत ज़्यादा डर जाती है और वह अपने हाथ को काटने का फैसला करती है। तभी हम देखते हैं उसके दोस्त को जो अब डेविड को समझा रहा होता है कि यह सब उस किताब की वजह से हुआ है और हमें उस किताब के मुताबिक मियाँ को जला देना चाहिए, जिससे कि सभी लोग बच जाएँगे। पर डेविड ऐसा करने से मना कर देता है क्योंकि मियाँ उसकी बहन होती है। इधर हम देखते हैं कि नेटली बहुत ज़्यादा दर्द में होती है, इस वजह से वह अपने हाथ को आरी से उठाती है और काटने लगती है और बहुत ज़ोर से चिल्लाती है, जिसकी वजह से डेविड उसके पास दौड़ के आता है। तो डेविड देखता है कि उसका हाथ कट कर लटक रहा है। यह देखकर एरिक और डेविड बहुत ज़्यादा तंग रह जाते हैं कि भला कोई अपना हाथ ऐसे कैसे काट सकता है। अब डेविड को भी भरोसा हो गया था कि यह सब कोई और नहीं बल्कि उसी किताब की वजह से हो रहा है और यह चुड़ैल के द्वारा किया जा रहा है। इसलिए डेविड फैसला करता है कि अब वह जिस हिसाब से किताब में लिखा हुआ है वैसे ही वह कार्य करेगा और अपने बहन को शैतान से मुक्त करेगा। तभी डेविड ऐसा ही करता है। वह जितने लोग मर चुके थे उनकी बॉडीज को पैक करता है और उनकी बॉडीज को छोटे छोटे टुकड़े कर कर अलग अलग फेंक देता है और कुछ लोगों को जला देता है और कुछ को गाड़ने की सोचता है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि जब डेविड मियाँ को मारने जा रहा होता है तो मियाँ ज़ोर ज़ोर से रोने लगती है और कहती है, भाई तुम मुझे कैसे मार सकते हो, भाई मुझे बचाओ, भाई मुझे बचाओ। जिस वजह से डेविड सोचता है कि वह मेरी बहन है और उसे मारने का फैसला छोड़ देता है। और यह सब एक शैतान की चाल होती है जो डेविड को रिझाना चाहता था और डेविड उसके चाल में फंस जाता है। पर डेविड अपना दिमाग लगाता है और वह सोचता है कि एक हाई इंजेक्शन देकर वह पहले उसे जमीन में गाड़ देगा और जब शैतान उसकी बहन की बॉडी को छोड़ देगा तो वह उसे जमीन से बाहर निकाल लेगा। वह ऐसा ही करता है, मियाँ को लेकर जाकर जमीन में गाड़ने लगता है और जैसे ही वह उसे पूरी तरीके से दफन करता है तो उसकी आत्मा वहां से निकल जाती है और मियाँ अब मर चुकी थी। तभी वह दोबारा गड्ढा खोदता है और मियाँ को बाहर निकालता है। उसके बाद उसे इलेक्ट्रिक शॉक देकर वापस जिंदा कर लेता है। अब मियाँ जिंदा हो चुकी थी, पर उसका जो दोस्त होता है एरिक अब उसके ऊपर भूत आ गया था और वह आत्मा के कब्जे में था। इस वजह से जब डेविड चाबी लेने के लिए वो उस घर के अंदर वापस जाता है तो वह उसे मारने की कोशिश करता है और डेविड के गले पर एक प्लास से जोर से वार वार करने की वजह से डेविड की जान जाने वाली होती है, लेकिन वह बाहर भूत ना आ जाए इस वजह से वह घर में आग लगा देता है और खुद भी मर जाता है। और तभी हम देखते हैं आसमान से खून की बारिश हो रही है। दरअसल यह इसलिए हो रही होती है क्योंकि इस भूत को सिर्फ और सिर्फ पांच आत्मा चाहिए होती है, क्योंकि वह नरक के शैतान को वापस पृथ्वी पर लाना चाहती थी। और ऐसा होता भी है, जैसे ही पांच लोग मारे जाते हैं तो वह नरक का शैतान बाहर आ जाता है और जैसे ही नरक का शैतान बाहर आता है तो आसमान से खून की बारिश होती है। फिर हम देखते हैं कि वह नरक का शैतान जो जमीन से बाहर आया होता है वह मियाँ के पीछे पड़ जाता है और वह मियाँ को मारकर उसकी भी आत्मा खाना चाहता था, पर मियाँ ऐसा नहीं होते देती। वह एक आरी को उठाती है और उसमें फ्यूल भरकर उसे स्टार्ट कर लेती है। उसके बाद वह उस शैतान को मारने की कोशिश करती है, पर शैतान बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है, इसलिए वह अपना दिमाग लगाती है। वह पहले कार के नीचे जाकर छिप जाती है और जैसे ही शैतान मारने के लिए उसके उसके पास आता है तो वह उसके टांग को काट देती है और फिर शैतान जमीन पर गिर जाता है। पर उसके हाथ में बहुत ज़्यादा ताकत होती है, इस वजह से वह कार उसी को ऊपर पलट देती है, जिसकी वजह से मियाँ का हाथ अब कार के नीचे दब गया था और जैसे ही वह अपने हाथ को खींचती है तो इसका हाथ टूट जाता है और लेकिन एक हाथ से वह उस आरी को स्टार्ट करती है और उस शैतान को बीचों बीच से चीर देती है। जैसे ही शैतान मरता है तो खून की बारिश बंद हो जाती है और उसका शरीर अपने आप ही ज़मीन के अंदर दफन हो जाता है। फिर हम देखते हैं अब पूरी तरीके से सब सुरक्षित होते हैं, सब कोई बचता ही नहीं है और सिर्फ और सिर्फ मियाँ ही बचती है और वह अपने घर के लिए वापस निकल लेती है। और इस किताब को हम देखते हैं तो किताब अपने आप वापस बंद हो जाती है और इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है। आशा करते हैं आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो। बहुत बहुत धन्यवाद।